जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NITESH GK STUDY IQ पर। आज का टॉपिक हमारा यूपी Police Constable से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यदि आप इनमें से किसी प्रश्न का उत्तर पहले से जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो में हम जो भी प्रश्न देखेंगे वो किसी ना किसी प्रतियोगी परीक्षा में जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो अब बिना वक्त गवाए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, 2011 की जनगणना में पुरुष और महिला साक्षरता दर को क्रमशः कितने प्रतिशत के रूप में दर्ज किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयासी पॉइंट चौदह प्रतिशत और पैंसठ पॉइंट छियालीस प्रतिशत। अब 2011 की जनगणना से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। आपका पहला पॉइंट है, घरेलू सूचीकरण और जनसंख्या गणना पंद्रहवीं भारतीय जनगणना के दो चरण थे जो 2011 में हुई थी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, प्रत्येक इमारत के बारे में डेटा एकत्र करना हाउसिंग लिस्टिंग चरण का हिस्सा था जो 1 अप्रैल 2010 को शुरू हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, 9 फरवरी से 28 फरवरी तक 2011 के बीच जनसंख्या गणना का दूसरा चरण किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, अठारह सौ बहत्तर के बाद से भारत में हर साल जनगणना होती रही है, लेकिन बायोमेट्रिक डेटा केवल 2011 में एकत्रित किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, प्रारंभिक रिपोर्ट रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या 31 मार्च 2011 तक बढ़कर 1.21 बिलियन हो गई, जो 17.70 वार्षिक वृद्धि दर का प्रतिनिधित्व करती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, 9.21% की विकास दर के साथ बैंक साक्षरता दर चौहत्तर पॉइंट जीरो चार तक पहुंच गई है। हमारी जनगणना हमारा भविष्य जनगणना का आदर्श वाक्य था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्न सत्र में से किसने परिषद की प्रविष्टि के प्रस्ताव की हार देखी जिसके कारण कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का निर्माण हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गया सत्र 1922। के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो देख लेते हैं। पॉइंट नंबर एक है, सत्र 1922 में चितरंजन दास कांग्रेस के अध्यक्ष थे। पॉइंट है, कांग्रेस के गया सत्र में दोनों समूहों के बीच वास्तविक मतभेद सामने आए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, कांग्रेसियों का एक बड़ा वर्ग परिषद में प्रवेश के पक्ष में था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, इसलिए गया कांग्रेस के तुरंत बाद उन्होंने अपने समर्थकों की एक बैठक बुलाई और कांग्रेस के भीतर एक नई पार्टी बनाने का फैसला किया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, उन्होंने इसे कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी नाम दिया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, सी आर दास नई पार्टी के अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू महासचिव थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश की तटरेखा सबसे लंबी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कनाडा देश की। कनाडा देश की सबसे लंबी तटरेखा है। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो देखते हैं।
पॉइंट नंबर एक है, कनाडा में दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा दो लाख दो हजार अस्सी किलोमीटर है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, कनाडा की मुद्रा कैनेडियन डॉलर है और इसके प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो हैं। मतलब कनाडा की जो मुद्रा है वह कैनेडियन डॉलर है और इसके जो प्रधानमंत्री हैं वो जस्टिन ट्रूडो हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, रूस के बाद कनाडा दुनिया का सबसे बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो रूस पहले स्थान पर है और सेकंड स्थान पर कनाडा दुनिया का सबसे बड़ा देश है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, कनाडा की राजधानी ओटावा है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर निम्न में से कौन सी नदी बहती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यमुना नदी। पूर्वी हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर यमुना नदी बहती है। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो देखते हैं। जैसे कि पॉइंट नंबर एक है, यमुना नदी हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती है। जो यमुना नदी है वह हरियाणा और उत्तर प्रदेश राज्य के बीच सीमा बनाती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यमुना नदी हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के बीच सीमाओं को भी परिभाषित करती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यमुना नदी उत्तराखंड में यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। नदी तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर की यात्रा करती है और त्रिवेणी संगम प्रयागराज में ग्रोही में विलीन हो जाती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, हथनीकुंड बैराज वह जगह है जहां यमुना का पानी दो प्रमुख नहरों में विभाजित होता है। पूर्वी यमुना नहर उत्तर प्रदेश की ओर और पश्चिमी यमुना नहर हरियाणा की ओर बहती है। मतलब जो हथनी कुंड बैराज है वह एक ऐसी जगह है जहां यमुना का पानी दो प्रमुख नहरों में विभाजित होता है, जिसमें पूर्वी यमुना नहर उत्तर प्रदेश की ओर बहती है और एक पश्चिमी यमुना नहर हरियाणा की ओर। गंगा नदी से संबंधित कुछ पॉइंट। पॉइंट नंबर एक, गंगा नदी का उद्गम गंगोत्री हिम्मत से भागीरथी के रूप में होता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, गढ़वाल मंडल में देवप्रयाग पहुंचने से पहले मंदाकिनी, पिंडर, धौली गंगा और बिशन गंगा नदियां अलकनंदा और भागीरथी में भालिंग नाली में मिलती हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, सरस्वती ऋग्वेद और अन्य वैदिक ग्रंथों में वर्णित एक प्रमुख नदी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विमुद्रीकरण की घोषणा कब की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आठ नवंबर 2016 को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विमुद्रीकरण की घोषणा आठ नवंबर 2016 को की गई थी। अब इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो देखते हैं। जैसे कि पॉइंट नंबर एक है, ये कानूनी निविदा के रूप में अपनी स्थिति की एक मुद्रा इकाई को छीनने का कार्य है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, ये तब होता है जब राष्ट्रीय मुद्रा में परिवर्तन होता है और मुद्रा के वर्तमान स्वरूप या रूपों को प्रचलन से हटा दिया जाता है और सेना निवृत्त कर दिया जाता है, जिसे अक्सर नए नोटों या सिक्कों को बदल दिया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, नवंबर 2016 में भारत सरकार द्वारा विमुद्रीकरण का निर्णय लिया गया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, आठ नवंबर 2016 को भारत सरकार ने सभी 500 और 1000 बैंक नोटों के विमुद्रीकरण की घोषणा की थी। मतलब 8 नवंबर 2016 को भारत सरकार ने सभी 500 के नोट और 1000 बैंक नोटों के विमुद्रीकरण की घोषणा की थी।
इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, विमुद्रीकरण का उद्देश्य भारत को कर अनुपालन न करने वाले समाज से एक आज्ञाकारी समाज की ओर ले जाना था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संचित निधि से निधि निकालने के लिए निम्नलिखित में से किसका अनुमोदन अनिवार्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत की संसद का। भारत की संचित निधि से निधि निकालने के लिए भारत की संसद का अनुमोदन अनिवार्य है। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, वो देखते हैं। पॉइंट नंबर एक है, भारत की संचित निधि भारत के संविधान द्वारा एकत्र किए गए सभी राजस्व को रखने के लिए बनाई गई एक निधि है। पॉइंट नंबर दो है, इस निधि से धन की किसी भी निकासी को भारत की संसद द्वारा अधिकृत किया जाना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री और केंद्रीय वित्त मंत्री को संसद की मंजूरी के बिना भारत की संचित निधि से धन निकालने की शक्ति नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यह यह सुनिश्चित करने का एक तरीका है कि सरकार लोगों की सहमति के बिना धन खर्च ना करे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का क्षेत्रीय संगीत नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लमन। लमन उत्तर प्रदेश का क्षेत्रीय संगीत नहीं है। और उसके बाद में आला, होरी और सोहर, ये तीनों उत्तर प्रदेश के क्षेत्रीय संगीत हैं। इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, वो देखते हैं। पॉइंट नंबर एक है, लमन हिमाचल प्रदेश का एक क्षेत्रीय संगीत है। नमन गायन कुल्लू घाटी में लोकप्रिय है। और हिमाचल प्रदेश के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रीय संगीत वो हैं, वो इस प्रकार हैं, झूरी, लमन और संस्कार आदि। उत्तर प्रदेश के क्षेत्रीय संगीत की बात की जाए तो वो हैं आला, होरी, सोहर, ख्याल, गजल, स्वांग, नकल, मरसिया, कव्वाली, रासलीला और रामलीला। मतलब लमन जो है वो हिमाचल प्रदेश का एक क्षेत्रीय संगीत है। नमन गायन कुल्लू घाटी में लोकप्रिय है और हिमाचल प्रदेश के अन्य क्षेत्रीय संगीत झूरी, लमन, संस्कार आदि हैं। और उत्तर प्रदेश के क्षेत्रीय संगीत जो हैं वो इस प्रकार हैं, आला, होरी, सोहर, ख्याल, गजल, स्वांग, नकल, मरसिया, कव्वाली, रासलीला और रामलीला। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वंश के शासनकाल में ईरान के शाह और अफसरीद वंश के संस्थापक नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया? तो इसका सही आंसर होगा मुगल वंश के शासन में। मुगल वंश के शासन काल में ईरान के शाह और अफसरीद वंश के संस्थापक नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया था। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, वो देखते हैं। सबसे पहले है नादिर शाह। वह 1736 से सत्रह तक ईरान के शाह रहे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, वह एक सफल सैन्य नेता और विजेता थे जिन्होंने ईरान, मध्य एशिया और भारत के कुछ हिस्सों को शामिल करने के लिए अफरीदी साम्राज्य पर विस्तार किया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, उन्होंने सत्रह ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया और करनाल की लड़ाई में मुगल सेना को हराया। फिर उसने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और शहर को लूट लिया। अपने साथ मयूर सिंहासन और कोए ए नूर हीरे सहित भारी मात्रा में खजाना ले गया। इसके बाद नेक्स्ट है मुगल वंश।
मुगल वंश में पॉइंट नंबर एक है, ये एक मुस्लिम राजवंश था जिसने सोलहवीं सदी की शुरुआत से अठारहवीं सदी के मध्य तक अधिकांश उत्तरी भाग पर शासन किया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, इस राजवंश की स्थापना तैमूर और चंगेज खान के वंशज बाबर ने की थी। मुगल वंश की स्थापना तैमूर और चंगेज खान के वंशज बाबर ने की थी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, मुगल साम्राज्य महान अकबर शासनकाल जिसका था 1556 से 1605 तक, इसके तहत अपने चरम पर पहुंच गया, जिसने एक केंद्रीकृत नौकरशाही की स्थापना की और धार्मिक सहिष्णुता को बढ़ावा दिया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, 18वीं शताब्दी में आंतरिक संघर्ष और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के उदय सहित कई कारकों के कारण साम्राज्य का पतन हुआ। मुगल साम्राज्य आधिकारिक तौर पर अठारह सौ सत्तावन में समाप्त हो गया, जब अंग्रेजों ने भारतीय विद्रोह को दबा दिया। इसके बाद है सैयद वंश, जिसका शासन 1414 से 1451 है। पैगंबर मोहम्मद के वंशज खिजर खान द्वारा स्थापित किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, सैंतीस वर्षों तक शासन किया और लोदी वंश ने उसका उत्तराधिकारी बना लिया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, अपने शासन के दौरान सैयद दिल्ली सल्तनत में शांति और स्थिरता बनाए रखने में सक्षम थे। उन्होंने वास्तुकला में भी कुछ महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिसमें दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण भी शामिल है। इसके बाद नेक्स्ट है लोदी वंश, जिसका शासन काल चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक है। इसमें पॉइंट नंबर एक है, इसकी स्थापना पश्तून सरदार बहलूल लोदी ने की थी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, पिचहत्तर वर्षों तक शासन किया और दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजवंश था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, अपने शासन के दौरान लोदी दिल्ली सल्तनत की सीमाओं पर विस्तार करने और जौनपुर सल्तनत को हराने में सक्षम थे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, उन्होंने वास्तुकला में भी कुछ महत्वपूर्ण योगदान दिया था, जिसमें फतेहपुर सीकरी परिसर का निर्माण भी शामिल है। इसके बाद नेक्स्ट है खिलजी वंश, जिसका शासनकाल जो है बारह सौ नब्बे से तेरह सौ तीस तक है। इसकी स्थापना तुर्क सेनापति अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। तीस वर्षों तक शासन किया और दिल्ली सल्तनत के सबसे शक्तिशाली राजवंशों में से एक था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, अपने शासन के दौरान खिलजी गुजरात, मालवा, बंगाल सहित भारत के बड़े हिस्से को जीतने में सक्षम थे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, उन्होंने सैन्य प्रौद्योगिकी में कुछ महत्वपूर्ण योगदान दिया था, जिसमें हाथी पर लगी तोप का विकास भी शामिल था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी जीएसटी काउंसिल ने ऑनलाइन गेमिंग को किस जीएसटी स्लैब में स्थानांतरित कर दिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अट्ठाईस प्रतिशत। अब इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, वो देखते हैं। जैसे कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने नई दिल्ली में जीएसटी काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता की। मुख्य विशेषताएं क्या हैं? नंबर एक है, जीएसटी काउंसिल ने कैंसर से संबंधित दवाओं, दुर्लभ बीमारियों की दवाओं और विशेष चिकित्सा उद्देश्यों के लिए खाद्य उत्पादों को जीएसटी कर से छूट दी। इसके बाद नेक्स्ट है, बिना पकाए बिना तले और बाहर निकल गए स्नैक प्लेट पर जीएसटी दर 18% से 5% कर दी गई। इसके बाद नेक्स्ट है, मछली में घुलनशील पेस्ट पर अब 18% से घटाकर 5% जीएसटी लगाया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, नकली जरी धागे की कीमत 12% से घटाकर 5% कर दी गई। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, गेमिंग और कसिनो के पूर्ण मूल्य पर 28% जीएसटी दर लगाई गई है, जो ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों के लिए एक नुकसान की बात है। इसके बाद नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपका, विकसित भारत संकल्प यात्रा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसके चार ऑप्शन है, आदिवासियों से, ट्रांसजेंडर से, आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों से, हाथ से मैल ढोलने वालों से। तो इसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।